जानते हैं, कोई भी वीडियो बनाने से पहले हमको ये चीज़ ज़रूर दिल में फील होता है कि लोगों तक जो मैं इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहा हूँ वो मैं सच इन्फॉर्मेशन शेयर करूँ या फिर झूठा इन्फॉर्मेशन शेयर करूँ। है कि सीधी सी बात है, रेडमी का जो Note 12 Pro 5G है इसका कैमरा को लेके ना बहुत ही ज़्यादा हवाबाजी बनाया जा रहा है कि इसका कैमरा बहुत ही अच्छा, कैमरा के लिए आप इसे ले सकते हो। अब अगर मैं इसके कैमरे की सच्चाई आपको बता दूँ ना तो कहीं ना कहीं आपको ऐसा लग सकता है कि मैं व्यूज़ पाने के लिए ये वीडियो में झूठ मूठ का बुराई कर रहा हूँ। लेकिन यह सीधी सी बात है कि जब ये स्मार्टफोन मैंने अपने यूट्यूब इनकम से परचेज किया, वो इसलिए किया काहे कि ये स्मार्टफोन बहुत ज्यादा ट्रेंड में होने वाला था कि आपको इसके बारे में डिटेल में और जो सही चीजें हैं वो बता सकूं। तो कहीं ना कहीं ये मेरा हक बनता है कि इसके बारे में जो चीजें हैं वही चीजें आपके सामने रखूं। अब जैसा कि मैंने आपको अनबॉक्सिंग वाली वीडियो में ये कह दिया था कि थोड़ा सा वेट कर लीजिएगा ना तो एकदम प्रॉपर review मैं आपके सामने प्रेजेंट कर पाऊंगा। तो गाइस अगर आप रेडमी का Note 12 Pro 5G का लेने का सोच रहे हो तो किन कंडीशन में आपको ये स्मार्टफोन को लेना चाहिए और किन कंडीशन में ये स्मार्टफोन को आपको नहीं लेना चाहिए, क्योंकि ये स्मार्टफोन को यूज किए हुए काफी लंबा समय हो गया, अप्रॉक्स 25 से 30 दिन मुझे ये स्मार्टफोन को यूज करते हुए हो गया और उसी बेसिस पे मैं अपना review आपके सामने रखने वाला हूं। हो सकता है कि बहुतों को ये वीडियो पसंद आए, बहुतों को ये वीडियो नेगेटिव लगे, ना पसंद है, लेकिन टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आप अपना कमेंट नीचे जरूर कीजिएगा, पढ़ने में मजा आता है और समझने में भी अच्छा लगता है और एक दूसरे का हेल्प भी होता है। अब बस इस वीडियो को मैंने टू पार्ट्स में यहाँ पे डिवाइड किया ताकि आपको डिसीजन लेने में आसानी हो। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस फोन की अच्छी चीजों के बारे में, यानी कि मेरा क्या एक्सपीरियंस रहा इस फोन को लेके, मुझे क्या क्या चीजें बहुत ज्यादा अच्छी लगी और लास्ट में बताऊंगा क्या चीजें मुझे बहुत ही ज्यादा निराश किया है मेरा भाई। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं इसके बिल्ड और डिजाइन को लेकर। तो यहाँ पे जो बिल्ड एंड डिजाइन दिया गया ना वो बहुत ही ज्यादा प्रीमियम आपको देखने को लगता है। आपको जरा सा भी फील नहीं कराया कि आपने एक लो क्वालिटी वाला फोन लिया गया। सीधी बात, नो बकवास, डायरेक्ट आपको बता देते हैं कि ये स्मार्टफोन है ना आपको देखने में काफी ज्यादा अच्छा लगेगा, चलाने में भी मजा आएगा। बस एक दो चीजें आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है कि यहाँ पे बहुत सारे लोग बोलते रहे कि इसका बैक का जो पैनल है वो ग्लास का है, लेकिन ग्लास वाला फील नहीं देखने को मिलता, मतलब मजा टाइप नहीं लगता, ऐसा लगता ही नहीं कि ग्लास का पैनल, मुझे तो प्लास्टिक टाइप ही लग रहा है। बाकी आपको क्या लगता है वो भी आप नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। बाकी एक चीज मैं आपको यहाँ पे और बता दूं कि ये जो स्मार्टफोन है ना थोड़ा सा बड़ा है और चौड़ा बहुत ज्यादा है, तो अगर आपका छोटा हाथ है ना तो मे बी आपको दिक्कत हो सके। बाकी जिन लोगों को बड़ा डिस्प्ले वाला स्मार्टफोन चाहिए, बड़ा फोन से कोई दिक्कत नहीं मेरे भाई, आप बिल्कुल ले सकते हो। एजेस वगैरह थोड़ा शार्प यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, लेकिन ओवरऑल देखिएगा तो फोन सही है मेरे भाई, बिल्ड एंड डिजाइन स्टडी है, अच्छा है। अब जहां तक बात है परफॉर्मेंस के बारे में तो यहाँ पर आपको मीडियाटेक का डायमेंसिटी 1080 वाला प्रोसेसर देखने को मिलता है, यूएफएस 2.2 का भी सपोर्ट दिया गया और LPDDR4X वाला रैम यहाँ पे देखने को मिल जाता है। बाकी जहां तक बात है डे टू डे वाला काम धंधा में ना या फिर गेमिंग वगैरह में लैग वगैरह करता है कि नहीं करता मेरे भाई, सीधे लफ्जों में मैं आपको बता देता हूं, आपको इसका परफॉर्मेंस को लेके कोई भी तरह का दिक्कत नहीं होने वाला है। गेमिंग वगैरह भी आप कर सकते हो, गेमिंग में भी जो है हीटिंग नहीं होता। अगर आप गेमिंग स्मार्टफोन खोज रहे हो, पच्चीस हजार के अंदर आपको एक ऑलराउंडर वाला स्मार्टफोन चाहिए तो मेरे हिसाब से गेमिंग के लिए आप इसे कंसिडर कर सकते हो, क्योंकि इसमें आपको फ्लैट डिस्प्ले मिल जाता है तो इसमें गेमिंग खेलने में मजा भी आता है और डिस्प्ले जो है बहुत ही ज्यादा बड़ा है, जिसके कारण जो है आपको मजा आएगा गेमिंग खेलने में। और गेमिंग खेलने के दौरान हीटिंग नहीं होता मेरे भाई। सीधे बात आपको बता देता हूँ, बहुत सारे लोग आपको बोल रहे हो कि भाई इसमें हीटिंग होता होगा, भाई हम सीधा एक ही चीज कहना चाहते हैं कि कितना देर तक गेमिंग करते हो, छह घंटा, सात घंटा, आठ घंटा, तो भाई उस केस में थोड़ा बहुत अगर हीटिंग होता है ना तो भाई आप सोचिए ना, मोबाइल को दबा के यूज करो तो थोड़ा बहुत तो हीट होगा ना। और अभी तो गर्मी का मौसम आने वाला, तो सोचिए मोबाइल का क्या ही हाल होगा ज्यादा यूज कीजिएगा तो, तो थोड़ा बहुत हीटिंग होगा। बाकी जहां तक मैंने इस फोन को जितना भी यूज किया ना, मुझे हीटिंग इशू को लेकर कोई भी तरह का प्रॉब्लम नहीं है। साथ ही साथ जो इसका परफॉर्मेंस था अच्छा था, मीडियाटेक डायमेंसिटी प्रोसेसर बहुत अच्छे से काम कर रहा, परफॉर्मेंस को लेकर चिंता नहीं लीजिए मेरे भाई। अब एक चीज मुझे यहाँ पे बहुत ही अच्छी लगी कि इसका जो सॉफ्टवेयर का ऑप्टिमाइजेशन किया गया ना वो नेक्स्ट लेवल का किया गया मेरे भाई। एम आई यू आई थर्टीन यहाँ पे आउट ऑफ द बॉक्स आपको देखने को मिल जाता है, एंड्रॉइड ट्वेल्व के साथ यहाँ पे आपको मिलेगा ये। और जहां तक बात है यूआई के बारे में मेरे भाई, तो भाई बहुत ही अच्छे से काम करता है, कोई भी तरह का आपको लैग देखने को नहीं मिलेगा इसका यूआई में। और कभी कभी आपको छोटे मोटे बग्स देखने को मिल जाते हैं ना, तो उसे इग्नोर ही कीजिएगा, उसको लेकर ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और यहाँ पे एक चीज मैंने नोटिस की, जो एम आई यू आई थर्टीन है ना वो काफी ज्यादा सुधर भी रहा है। पहले बहुत ज्यादा एड्स के साथ आता था, बहुत ज्यादा ब्लोटवेयर के साथ आता था, लेकिन आज के टाइम में वो धीरे धीरे इन चीजों को कम करते जा रहे हैं, जो कि अच्छी बात है। अब सीधी सी बात है कि मोबाइल जब हम खरीद रहे हैं तो हम ना चाहेंगे कि मोबाइल के अंदर क्या घुसेगा, मतलब क्या जाएगा। अब बस इस चीज को लेके ना बहुत सारे लोग यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये स्मार्टफोन हम ले कि नहीं ले। मैं बात कर रहा हूँ बैटरी बैकअप को लेके। यार बहुत सारे लोग आपको बहुत तरह की यहाँ पे वीडियोस बना के दे देंगे यूट्यूब में कि ये ड्रेन टेस्ट है, इतना ऐसे हुआ, इतना वैसे हुआ, इतना बैकअप है, इतना फलाना, इतना ढिमकाना। भाई यहाँ पे मैं आपको एक ही बात कहना चाहता हूँ कि जब मैंने इसका Camera Test किया था, फुल डे Camera Test किया था और यहाँ पे गेमिंग वगैरह भी टेस्ट किया था और यहाँ पे मैंने प्रॉपर स्मार्टफोन को प्राइमरी डिवाइस यूज किया ना, मुझे बैटरी को लेके कोई भी तरह का शिकायत नहीं हुआ। बैटरी बैकअप को लेकर आपको कोई भी तरह का दिक्कत नहीं होने वाला। आप दस तरह का जो ड्रेन टेस्ट देखते हैं ना, उसमें आपको कंफ्यूजन होना स्टार्ट हो जाता था। आप बिल्कुल उस टाइप के टेस्ट को थोड़ा सा अवॉइड कीजिए। आप देखिए, मजा लेने के लिए देखना तो देखिए, लेकिन कंफ्यूज होने के लिए मत देखिए। बाकी इसका जो बैटरी बैकअप है वो बहुत ही अच्छा है, सिक्सटी सेवन what का फास्ट चार्जिंग भी दिया गया है, चार्ज भी फटाफट हो जाता है और जो बैटरी बैकअप भी देता है, कैसे भी यूजर हो ना, कितना भी बेगारी यूजर हो और कितना भी ज्यादा काम धंधा वाला यूजर हो ना, आप आपका आराम से एक दिन चल जाएगा। जो बात है यहाँ पे मैं आपको क्लियर कट बता दे रहा हूँ ताकि आप कंफ्यूज ना हो इसके बैटरी को लेके। यहाँ तक बात है डिस्प्ले को लेके, तो डिस्प्ले इसका बहुत ही ज्यादा जबरदस्त है। जो जो चीजें होनी चाहिए, जो जो चीजें आपको रिक्वायरमेंट होती है आज के टाइम में, वो सारी चीजें आपको इसके डिस्प्ले में देखने को मिल जाएगा। अगर आप मूवीज वगैरह ज्यादा देखना पसंद करते हो, नेटफ्लिक्स वगैरह ज्यादा देखना पसंद करते हो, ऑनलाइन स्ट्रीमिंग बेसिकली बहुत ज्यादा करते हो, तो इसका डिस्प्ले आपको बिल्कुल भी निराश नहीं करने वाला। क्या है कि यहाँ पे जो डिस्प्ले दिया गया है वो 6.6 इंचेस का फुल एच डी प्लस वाला डिस्प्ले मिल जाता है, एमोलेड डिस्प्ले मिल जाएगा, टेन बिट वाला डिस्प्ले, जिसके कारण जो कलर वगैरह वो बहुत ही अपरंपार निकल के आता है। और साथ ही साथ यहाँ पे एच डी आर टेन का भी सपोर्ट दिया गया, वाइड वन एल वन भी दिया गया और यहाँ पे डॉल्बी विजन और डॉल्बी एटमोस का भी सपोर्ट दिया गया है। यानी कि जो स्पीकर की क्वालिटी भी है ना वो बहुत ही अपरंपार है। साउंड को भी लेके ना आपको कोई भी तरह का दिक्कत नहीं होने वाला। साथ ही साथ यहाँ पे आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी मिल जाता है, जिसके कारण जो है मोबाइल बहुत ही ज्यादा स्मूथ चलता है, एकदम मक्खन की तरह चलता है। स्क्रॉलिंग कीजिए, ब्राउजिंग कीजिए, यार कहीं पे भी आपको कोई भी तरह का प्रॉब्लम नहीं वाला। डिस्प्ले टॉप नॉच दिया गया, लेकिन यहाँ पे एक चीज मैं यहाँ पे एड ऑन कर दूं कि यहाँ पे आपको पीडब्ल्यूएम डिमिंग नहीं दी गई, यानी कि फ्लिकरिंग वगैरह होता है तो आपके आंखों के लिए थोड़ा दिक्कत हो सकता है। और इस डिस्प्ले में थोड़ा सा ज्यादा फ्लिकरिंग देखने को मुझे मिला। ये छोटा सा पॉइंट यहाँ पे मैं ऐड कर दे रहा हूँ ताकि जिन लोगों को आंखों का प्रॉब्लम है वो थोड़ा सा सावधानी बरतिएगा, काहे कि इसका डिस्प्ले तो अच्छा है लेकिन पीडब्ल्यूएम डिमिंग नहीं देने के कारण जो है थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है लॉन्ग टाइम यूजर्स के लिए। तो यहाँ पे ये चीज जरूर से ध्यान रखिएगा, क्या कि फ्लिकरिंग वगैरह बहुत ज्यादा होता है। अब आप ये सोच रहे हो कि इसका डिस्प्ले भी अच्छा है, इसकी बैटरी भी अच्छी है, इसकी यूआई भी अच्छा है, इसका बिल्ड एंड डिजाइन भी अच्छा है, इसका परफॉर्मेंस भी अच्छा है, तो बुरा क्या है? देखिए बेसिकली बुरा तो कुछ नहीं होता, ये यूजर पे डिपेंड करता है कि वो चीजें उनके लिए बुरी है कि नहीं। आप हमेशा ये चीज देखिएगा कि आपका यूज क्या है, आपका बजट क्या है, उस हिसाब से स्मार्टफोन चुनिएगा ना, कभी दिक्कत नहीं होगा आपको, ठीक है। ये चीजें मैं आपको हमेशा बताता हूँ। अगर आपको कैमरा प्रेफरेंस के हिसाब से लेना है तो पहले देखिए कि कैमरा उसमें बेटर है कि नहीं। अगर आपको डिस्प्ले अच्छा चाहिए तो पहले देखिए डिस्प्ले अच्छा है कि नहीं, यानी कि डिस्प्ले अच्छा है, कैमरा थोड़ा एवरेज है तो चलेगा। अगर आपको कैमरा अच्छा लेना है तो कैमरा अच्छा होना चाहिए, डिस्प्ले थोड़ा सा मैनेज कर सकते हो तो दिक्कत नहीं। समझ रहे हो मेरे भाई, जो चीजें आपको चाहिए वो चीजें पहले प्रेफरेंस पे रखो, उसके बाद सेकंड चीजों को देखो। बाकी जहां तक बात है नेटवर्क कनेक्टिविटी को लेकर तो कोई भी तरह का दिक्कत नहीं होने वाला। कॉल्स वगैरह बहुत ही अच्छे क्वालिटीज का आप इसमें ले सकते हो, कोई भी तरह का प्रॉब्लम नहीं है, कॉल ड्रॉप भी नहीं होता, अच्छे तरीके से काम करता है। जो वाईफाई भी है आपको दिक्कत नहीं देगा, कनेक्शन को लेकर कोई भी तरह का दिक्कत नहीं होने वाला। कैरियर एग्रीगेशन का भी यहाँ पे सपोर्ट देखने को मिल जाता है। इसमें आपको आयर ब्लास्टर भी मिल जाता है, थ्री पॉइंट फाइव का जैक भी मिल जाएगा और जितने भी तरह के सेंसर होते हैं वो सारे सेंसर मिल जाएंगे। और जो सबसे अच्छी बात है वो है इसका फिंगरप्रिंट। फिंगरप्रिंट बहुत ही अच्छे से काम करता है, कोई भी तरह का प्रॉब्लम उसमें मुझे देखने को नहीं मिला। अच्छे से रजिस्टर भी हो जाता है और हमेशा जो है ओपन करके आपको देता है। बस यहाँ पे इन डिस्प्ले वाला फिंगरप्रिंट होता है ना तो और भी ज्यादा मजा आता है। बाकी फिंगरप्रिंट को लेके भी आपको दिक्कत नहीं होने वाला है। मोटा मोटी जो इंपॉर्टेंट चीजें होता है जिसको लेके आपको डिसीजन लेना होता है वही चीजें मैंने यहाँ पे कवर किया। बाकी अगर कुछ छूट गया है तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिए, रिप्लाई करेंगे ना हम, कोई दिक्कत नहीं है, हमेशा करते हैं, हर यूजर करते हैं। तो यहाँ पे जो चीज मुझे अच्छा नहीं लगा वो मैं आपको बता देता हूँ, इसका कैमरा, ठीक है। कैमरा को लेके बहुत ही ज्यादा यहाँ पे बवाल मचाया गया था कि इसमें सोनी का सेंसर दिया गया I M X seven double six वाला, इसमें आपको सुपर OIS देखने को मिल जाता है और भी पता नहीं बहुत सारी चीजें आपको यहाँ पे बताई गई थी। अब यहाँ पे मैं एक चीज यहाँ पे साफ साफ यहाँ पे आपको बता देता हूँ कि इसमें जो सोनी का सेंसर दिया गया सेवन डबल सिक्स वाला, वो उस टाइप का परफॉर्मेंस नहीं दे रहा, उस टाइप की फोटोज निकाल के नहीं दे रहा जैसा इसको निकाल के देना चाहिए। कई मरतबा मैंने देखा यार डायनेमिक रेंज बिल्कुल भी अच्छा नहीं आता, पूरा का पूरा फेड आउट कर देता है। और यहाँ पे येलो टिंट का बहुत ज्यादा इशू है, यानी कि जब आप फोटोज वगैरह क्लिक करते हो रियर साइड से या फिर फ्रंट साइड से, तो यहाँ पे मैंने नोटिस किया कि आपका फेस फेस को पूरा येलो येलो कर देगा मेरे भाई। अब ऐसा नहीं कि एक दिन मैंने स्मार्टफोन को यूज किया, एक कंडीशन में मैंने फोटो खींचा, उसके बाद आपको ये चीजें बता रहा हूँ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये स्मार्टफोन को मैंने लगातार यूज किया, उसके बाद ही जो है मैं आपको बता रहा हूँ। कई जगह मैं यहाँ पे घूमने गया था, शादी में भी गया था, वहां पे भी फोटोज वगैरह क्लिक किया, डाइजेस्ट नहीं हो पा रहा कि यहाँ पे सोनी का सेंसर दिया गया है सेवन डबल सिक्स वाला फ्लैगशिप सेंसर है और फोटो जो है उतना अच्छा निकल के नहीं आ रहा है। बेशक कुछ कुछ कंडीशन में आपको फोटोज वगैरह अच्छा निकाल के दे देगा, लेकिन बहुत मरतबा मैंने देखा कि जिस टाइप का परफॉर्मेंस ये लोग कह रहे थे उस टाइप का परफॉर्मेंस नहीं है। हो सकता है इसे अपडेट के माध्यम से ठीक कर दिया जाए, लेकिन जहां तक बात है अभी की, तो भाई अभी तक तो ये फोन का जो कैमरा है फोटोग्राफी करते हो तो यार उतना अच्छा से काम नहीं करता। केसेस में जो है बहुत ज्यादा ऑप्टिमाइजेशन की जरूरत है। बाकी डिटेल में मैंने इसका Camera Test भी किया था, तो अगर आपको चेकआउट करना तो जाके चेकआउट कर सकते हो और आप अपने हिसाब से डिसीजन लीजिए। ऐसा नहीं कि मैं क्या चीजें बोल रहा हूँ आपको एकदम वही मानना, नहीं मेरे भाई, मेरी बात मानने की जरूरत नहीं है। आप खुद देखिए, आप खुद डिसाइड कीजिए, क्योंकि ओवरऑल पैसा आपका लग रहा ना कि मेरा लग रहा। मेरा तो एक बार लग चुका है ना। अब जहां तक बात है इसके सुपर OIS को लेके बहुत ही ज्यादा यहाँ पे प्रमोशन किया गया था कि इसमें आपको OIS देखने को मिल जाता है, लेकिन रिजल्ट तो यहाँ पे कुछ और ही है। जब आप फोटोज वगैरह क्लिक करते हो ना तो इसका OIS बहुत ही तगड़ा काम करता है, एकदम मस्त वाला फोटो आपको निकाल के देगा, बिल्कुल भी आपको हिला डुला वाला फोटो देखने को नहीं मिलेगा, एकदम स्टडी फोटो देखने को मिलेगा। यानी कि इसका OIS फोटो में तो बहुत अच्छे से काम कर रहा है, लेकिन जहां तक बात है वीडियो के बारे में, सुपर OIS की जहां तक बात है तो भाई वीडियो में एकदम बेकार काम करता है, एकदम मजा नहीं आता। इस रिगार्डिंग मैंने एक डेडिकेटेड भी वीडियो बनाया था, क्योंकि यहाँ पे सुपर OIS बोला जा रहा था बार बार, तो इसलिए मैंने सोचा कि एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूं जिन लोगों को व्लॉगिंग पर्पस के लिए लेना है, जिन लोगों को वीडियोग्राफी के लिए लेना है, तो वो वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल हो जाएगी। तो वहां पे मैंने सिर्फ और सिर्फ इसका वीडियो स्टेबिलिटी को टेस्ट किया था, अगर आपको देखना है तो जाके चेकआउट कर सकते हो। बाकी व्लॉगिंग पर्पस के लिए अगर आपको लेना है तो एक चीज जरूर से दिमाग में याद रखिएगा, टेन एटी पी थर्टी एफपीएस में आपका जो है थोड़ा बहुत अच्छा मिल जाएगा स्टेबिलिटी। बाकी सिक्सटी एफपीएस पे जाते हैं, चाहे वो फोर के हो चाहे वो टेन एटी पी हो, एकदम हिला देगा दुनिया और बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा। अब यहाँ पे ये चीजें मैं इसलिए आपको कह रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे आप पच्चीस हजार तो ले रहे हो और सुपर OIS बोल तो रहे हो, लेकिन वीडियो में मात्र ten eighty P thirty FPS में थोड़ा बहुत स्टेबिलिटी मिलता था। तो स्टेबिलिटी को लेके यार अगर आपको स्टेबल फुटेज वाला वीडियो चाहिए, वीडियो रिकॉर्डिंग बहुत ज्यादा करते हो, वीडियोग्राफी के लिए अगर फोन ले रहे हो तो मेरे हिसाब से थोड़ा सा आपको अवॉइड करना चाहिए। अब बात करते हैं सीधी बात, नो बकवास की, ये स्मार्टफोन किन यूजर के लिए है किन यूजर के लिए नहीं है। तो मैं आपको यहाँ पे ज्यादा समय नहीं लेते हुए डायरेक्ट मुद्दे की बात आपको बता देता हूँ कि अगर आप कैमरा आपके लिए पहला प्रेफरेंस रखता है तो मेरे हिसाब से ये स्मार्टफोन अभी आप मत लीजिए, क्योंकि आप ले लीजिएगा तो कहीं ना कहीं आपको दिक्कत हो सकता है। वीडियोस के लिए तो खास करके मत लीजिएगा। बाकी अगर आपको कैमरा से उतना ज्यादा मतलब नहीं, कभी कभी फोटोज खींचते हो, कभी कभी वीडियोस वगैरह लेते हो, बिल्ड एंड डिजाइन अच्छा चाहिए, परफॉर्मेंस अच्छा चाहिए, यूआई अच्छा चाहिए, बैटरी अच्छी चाहिए, ओवरऑल आपको ऑलराउंडर वाला फोन चाहिए, तो मेरे हिसाब से Redmi Note 12 Pro 5G आप बिल्कुल ले सकते हो। उस केस में आपको प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर आपको कैमरे के हिसाब से देखना है तो iQOO Neo 7 ले लीजिए, Neo 6 ले लीजिए, या फिर नथिंग का फोन 1 भी ले सकते हो। अगर आपके पास थोड़ा सा बजट आप इंक्रीज कर सकते हो, सत्ताईस अट्ठाईस तक जा सकते हो, तो पिक्सल का 6 ए भी आप ले सकते हो। बाकी अगर आपके पास बजट कम है, बीस इक्कीस हजार में आपको कोई स्मार्टफोन चाहिए, तब आप उस केस में ये स्मार्टफोन को ले सकते हो। पच्चीस हजार के हिसाब से अगर देखते हो, कैमरा को लेकर आपको उतना ज्यादा सेटिस्फेक्शन नहीं मिलेगा। अब ये चीजें मैं आपको अभी इसलिए बता दे रहा हूं ताकि आप जब स्मार्टफोन को यूज करो ना, तब आपको पता हो आपको किन चीजों को मैनेज करना। आई होप आपको ये चीजें समझ में आई होगी। अगर समझ में आ गई तो अच्छी बात है, नहीं समझ में आई तो कोई दिक्कत नहीं है, नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। आप अपना राय मशवरा, पढ़ने में मजा आता है, कोई भी कंफ्यूजन है नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। दिल हमारा भी खुश होता है, आपका भी खुश हो जाएगा रिप्लाई करेंगे तो, है कि नहीं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल जरूर रखिए।